नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, ये सभी पुराने चैनल वापस आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, क्या है पूरी जानकारी, क्या सच में ये पुराने चैनल यहाँ पे DD Free Dish पर वापस आने वाले हैं, इनके बारे में मैं आज आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। इसलिए आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलती रहे। और नीचे कमेंट में बताइए आपका ऐसा कौन सा चैनल है जो आपको पसंद है और DD Free Dish पर आना चाहिए, उस चैनल का नाम आप नीचे कॉमेंट में बताइए। और आपका कोई भी सवाल है तो आप कॉमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात करें तो DD Free Dish पर कुछ पुराने चैनल है। यहाँ पे है Sahara one, Maha cartoon TV, sony kal, Mango TV, e TV balbharat, मतलब ये कुछ पुराने चैनल है जो कि यहाँ पे DD Free Dish पर पहले थे, लेकिन अब यहाँ पे DD Free Dish से हट गए हैं। और ये जो यहाँ पे sony kal चैनल है, यहाँ पे DD Free Dish पर अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है। तो इनके बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो 75 e auction है वो यहाँ पे हो चुका है और उसमें जितने भी चैनलों ने स्लॉट जीते थे वो सभी आपको 1 अप्रैल से देखने को मिलने वाले हैं। तो इन पुराने चैनल की बात करें तो ये इस ई ऑप्शन में तो अभी आपको देखने को नहीं मिलने वाले हैं, लेकिन ये जो चैनल है यहाँ पे आपको कभी भी बीच में ई ऑप्शन होता है तो शायद में भी चांस है कि आपको देखने को मिल जाए, या फिर यहाँ पे जो अगला annual e auction होगा उसमें भी शायद आपको देखने को मिल सकते हैं। इन चैनलों के बारे में अभी यहाँ पे कोई भी कंफर्म डेट नहीं है या फिर कोई भी कंफर्म यहाँ पे न्यूज़ नहीं है कि ये चैनल कब तक आपको DD Free Dish पर देखने को मिलने वाले हैं। ये सभी यहाँ पे पुराने चैनल है और ये चैनल यहाँ पे DD Free Dish पर पहले थे लेकिन अभी नहीं है। और इनकी जगह आपको यहाँ पे कुछ नए चैनल देखने को मिलने वाले हैं, जैसे कि सन्नी हो गया, मस्ती हो गया, धमाल हो गया। ये चैनल यहाँ पे DD Free Dish पर लॉन्च हो गए हैं और ये आपको 1 अप्रैल से DD Free Dish पर देखने को मिलने वाले हैं। तो जैसे ही दोस्तों अगर इन पुराने चैनलों के बारे में कोई भी खबर आती है तो मैं सबसे पहले आपको वीडियो बनाकर बता दूंगा। इसलिए आप वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलती रहे। और कमेंट में आपका कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हो।